Hello guys, welcome back to our channel KN ACADEMY। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट हायरिंग्स के बारे में। गाइस कुछ ऐसी हायरिंग्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनसे रिस्पॉन्स आने के बहुत ज़्यादा चांसेस होने वाले हैं। गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता देना कि आप कौन से बैच के स्टूडेंट्स हैं, आपने कौन सी कंपनी में अप्लाई किया है जिसका आपको रिस्पॉन्स आया है फिर रिजेक्शन आया। ओके, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं गाइस Amazon की हायरिंग के बारे में। गाइस एक काफी इंपॉर्टेंट हायरिंग होने वाली है as a business analyst intern. Okay, यहाँ पे आपको जो लोकेशन होने वाला है वो है बेंगलोर। यहाँ पे क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं गाइस। जो बेसिक क्वालिफिकेशन है बहुत ही बेसिक लेवल के यहाँ पे क्राइटेरिया इन लोगों ने रखा है इस बार। So excellent skills on SQL, Tableau, Excel, QuickSights और other data visualisation product. Okay, so guys आप बिजनेस एनालिस्ट की फील्ड में काम करेंगे, सो उसी के रिलेवेंट यहाँ पे स्किल्स की रिक्वायरमेंट, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के आपको नॉलेज होना चाहिए, डेटाबेस की नॉलेज होना चाहिए। Okay, analytical and problem solving skills you should have, good logical thinking and Python and scripting language के आपको नॉलेज होना चाहिए। Excellent English writing skills, pursuing bachelor's degree in higher or quantitative technical field like computer science, information management system, engineering और stats. So different branch के स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। गाइस आपको इसमें अप्लाई जरूर कर देना है, इससे रिस्पॉन्स आने के बहुत ज़्यादा आपके चांसेस होने वाले हैं। गाइस Amazon की वाली हायरिंग अपॉर्चुनिटी है, आप इसमें डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट हायरिंग के बारे में। गाइस जो आपकी HCL की तरफ से होने वाले हैं, I think आपने अप्लाई कर दिया होगा और भी हायरिंग्स में जो HCL की हमने डिस्कस की है। मैंने जैसे मैंने आपको कल की वीडियो में भी बताया था कि HCL इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा हायर कर रही है। तो जैसे बी सी और बी एस सी के लिए भी हायर किया था, बीटेक वालों के लिए भी कुछ डायरेक्ट हायरिंग अपॉर्चुनिटीज हैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए जो आपकी डायरेक्टली वॉक इन ड्राइव होने वाली है। अब यहाँ पे जो अपॉर्चुनिटी है वो आपका पोस्ट ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग, ये आपकी जो अपॉर्चुनिटी होने वाली है वो पीजीईटी की अपॉर्चुनिटी होने वाली है, जो कि HCL बहुत ज़्यादा हायर करती है। एक तो HCL के जीईटी वाला जॉब रोल बहुत फेमस है, एक आपका पीजीईटी वाला जॉब रोल भी बहुत फेमस है। इसमें जो क्राइटेरिया है उसमें आपके ग्रेजुएट्स अप्लाई नहीं कर सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन में जो आपका एमटेक और एमई के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो एमई और एमटेक के स्टूडेंट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। 24 बैच के स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। यहाँ पे control system and power system, C S and I T different branch के स्टूडेंट्स एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। 65% आपका परसेंटेज क्राइटेरिया है, एमई और एमटेक आपका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है। ओके, सर्विस लेवल एग्रीमेंट आपका यहाँ पे 12 मंथ्स का होने वाला है एंड जीटी के लिए भी इनका 12 मंथ्स का यहाँ पे सर्विस लेवल एग्रीमेंट पॉइंट था। आपको करना क्या है, इस वाली मेल आई लाइक इस वाले एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिल कर देना है। सो जो भी पोस्ट ग्रेजुएशन वाले एम ई एम टेक वाले स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं गाइस, इस वाले फॉर्म को आपको डेफिनेटली फिल कर देना है। काफी टाइम बाद यहाँ पे हायरिंग ओपन हुई है, सो आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी HCL में काफी चांसेस है क्योंकि HCL काफी ज़्यादा हायर भी कर रही है। ओके, नेक्स्ट हायरिंग पे हम मूव करते हैं। सो, जो हायरिंग अपॉर्चुनिटी है वो है ब्लैक रॉक की तरफ से। ओके, सो जो ब्लैक रॉक की हायरिंग है, यहाँ पे जो हायरिंग होने वाली है वो है associate quality assurance engineer. Okay, so आप यहाँ पे क्वालिटी एश्योरेंस में काम करने वाले हैं, टेस्टिंग की फील्ड में मोस्टली काम करेंगे। जो आपका लोकेशन होगा वो है गुड़गांव। गाइस इसके भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस है क्योंकि लास्ट टाइम जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर डेटा इंजीनियर के लिए ब्लैक रॉक ने हायर किया था एंड कुछ स्टूडेंट को रिस्पॉन्स भी आया था, तो इस बार फिर से आपको क्वालिटी एश्योरेंस में अप्लाई कर देना है। क्राइटेरिया के बारे में हम बात कर लेते हैं। सो जॉब पर्पस बैकग्राउंड क्या होना चाहिए। सो आपका quality engineering globally distributed team, so आप क्वालिटी इंजीनियरिंग की टीम में यहाँ पे काम करेंगे। रिस्पॉन्सिबिलिटीज आप देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि क्वालिटी यहाँ पे टेस्टिंग की नॉलेज होना चाहिए, functional testing, regression testing and responsible for functional non functional. Okay, so testing की यहाँ पे नॉलेज होना चाहिए and Java, Selenium, other test frameworks to design, develop and maintain automated test suite. So basically जैसे कि मैंने आपको बताया कि क्वालिटी एश्योरेंस में आप वही काम करेंगे, टेस्टिंग की फील्ड में काम करेंगे, तो उसके रिलेवेंट स्किल्स, उसके रिलेवेंट डिग्री अगर आपके पास है देन आपके लिए काफ़ी एडवांटेज होने वाला है। So as a quality assurance इसमें आपको अप्लाई कर देना है ब्लैक रॉक की तरफ से। नेक्स्ट मैं बात करने वाला हूँ Accenture की हायरिंग के बारे में। सो Accenture की जो हायरिंग है वो है एप्लीकेशन सपोर्ट इंजीनियर के लिए। अगर आप Accenture के यहाँ पे जाएंगे पेज पे, लिंक्डइन पे, तो यहाँ पे आप देखेंगे जॉब्स वाली सेक्शन में। सो जॉब्स वाली सेक्शन में अभी रिसेंटली एडिट की गई है अपॉर्चुनिटी जो कि है एप्लीकेशन सपोर्ट इंजीनियर, इसलिए मैं इसको बता रहा हूँ। एंड क्योंकि लाइक एप्लीकेशन सपोर्ट इंजीनियर के लिए काफ़ी टाइम हायर भी लाइक आप ओपनिंग्स रहती हैं, बट अभी रिसेंटली इनके पेज पे ऐड हुई है, इसकी वजह से काफ़ी रिसेंट अपॉर्चुनिटी है एंड आप यहाँ पे अर्ली एप्लीकेंट्स भी यहाँ पे बन सकते हैं। ओके, सो इस वाली अपॉर्चुनिटी को एक बार चेक कर लेना। Accenture की जो हायरिंग है zero to two years of experience यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। As a application support engineer आप काम करने वाले हैं एंड जैसे कि आपको काम होगा, जैसे टेस्टिंग की फील्ड में काम करेंगे, नॉन फंक्शनल टेस्टिंग एंड आप यहाँ पे डेवलपमेंट प्लस एप्लीकेशन सपोर्ट में काम करेंगे, आपको एप्लीकेशन रिलेटेड स्किल्स होना चाहिए एंड यहाँ मस्ट टू हैव इसके अंडरस्टैंड कस्टमर सर्विस ऑपरेशन, जैसे कि टेक्निकल सपोर्ट में जो होता है तो आपको कस्टमर सर्विस की काफी अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। ओके, आपका जो लोकेशन है वो है बेंगलोर में। यहाँ पे आपका पूरा क्राइटेरिया आपको मिल जाएगा, जैसे कि डॉक्यूमेंटेशन की नॉलेज होना चाहिए, स्किल्स वगैरह जो भी यहाँ पे रिक्वायर्ड है, सो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं क्या क्या है। यहाँ पे zero two years like fresher भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो इस वाली हायरिंग को भी आपका एक बार चेक कर ले जो कि Accenture की तरफ से होने वाली है। नेक्स्ट मैं बात करने वाला हूँ गाइस आपके रियल पेज की हायरिंग के बारे में। सो गाइस रियल पेज की हायरिंग के बारे में हमने एक बार ऑलरेडी डिस्कस किया है, लाइक uh, बहुत डिफरेंट जॉब रोल, बट इस बार जो हायरिंग अपॉर्चुनिटी होने वाली है वो आपके डिफरेंट जॉब रोल के लिए होने वाली है। यहाँ पे जो आपकी अपॉर्चुनिटी है वो है डेवलपर एनालिस्ट, जो कि काफ़ी रिसेंट अपॉर्चुनिटी है। दो दिन पहले ही इसकी पोस्टिंग दो तीन दिन पहले एज अ डेवलपर एनालिस्ट आप यहाँ पे काम करने वाले हैं। चलिए क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं गाइस। तो आपका जो क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया है bachelors of science degree work equivalent in technical and analytical role. So आपके पास टेक्निकल फील्ड में अगर डिग्री है तो आपके पास नॉलेज आपके काफी अच्छा एडवांटेज होने वाला है। Basic SQL skills you should have and API testing वाला के आपको नॉलेज होना चाहिए, and skill skills, data analytics, business, technical expertise, वो सारी आपके पास एबिलिटीज होना चाहिए। Okay, required knowledge and skills, जैसे कि हमने आपको बताया था कि इसमें ओनली डेटाबेस की रिक्वायरमेंट है, technical analytical skills you should have. So guys as a developer analyst आप इसमें काम करने वाले हैं रियल पेज में, सो आपको इसमें भी अप्लाई कर देना है। तो गाइस गाइस यहाँ पे जो मैंने हायरिंग अपॉर्चुनिटी डिस्कस की है, आई होप जो काफी अच्छी हायरिंग्स है वो छांट के यहाँ पे मैंने डिस्कस की है। I hope you like this video. आगे की वीडियोस में और भी हायरिंग्स के बारे में बात करेंगे। So thank you guys, thanks for watching.